c को स और c को क कब पढ़ते हैं, बढ़िया से समझिएगा। यदि c के बाद आपका आई ई वाई तीनों में से कोई लेटर हो जाएगा तो c को क्या पढ़िएगा, स। और यदि c के बाद आई ई वाई नहीं होगा तो c को क्या पढ़िएगा, क। एग्जाम्पल को देखते हैं तो c के बाद आपका आई एक लेते हैं तो देखिए C I R C L E तो आपका सर्कल हो गया। c के बाद ई आया तो आप centre C E N T R E हो गया। और C Y C L E तो साइकिल हो गया। तो c के बाद आई ई वाई हो तो c को स पढ़िएगा, यदि नहीं होगा तो क पढ़िएगा। जैसे सी ओ डब्ल्यू काउ, तो देखिए c के बाद आई ई वाई नहीं है तो क पढ़िएगा। ओके, तो ये आप समझ गए c को स और c को क कब padenge। ओके, ठीक है, धन्यवाद।